ये बच्चे आज हम लोग discuss करेंगे and CRT exercise 2.2 Prove that 3 sin inverse x is equal to sin inverse 3x minus 4x cube जहाँ आपका x belong कर रहा है close interval minus 1 by 2,1 by 2 आई इसका solution हम देखते हैं जिस तरह से हम इसको prove करेंगे सबसे पहले इसमें sin inverse use हो रहा है तो आप sin inverse x को theta माँदो तो let sin inverse x is equal to theta जब sin inverse अपना side change करेगा तो उधर sin बन जाएगा जाकर के यहाँ x है यहाँ हो जाएगा आपका sin theta तो x के जिगह पे क्या आगया sin theta आगया अब हम 11th class में एक formula पढ़े थे sin 3 theta is equal to 3 sin theta minus 4 sin cube theta अब यह sin उधर चला जाएगा side change करेंगे तो यहाँ 3 theta सिर्फ बचेगा तो sin उधर चला गया तो sin inverse हो गया फिर bracket के अंदर आपका आगया 3 sin theta minus 4 sin cube theta अब इस theta के जिगह पे हमने क्या माना है sin inverse x तो 3 sin inverse x is equal to sin inverse 3 sin theta के जिएपी कितना है x तो x minus 4 sin cube theta तो sin cube theta मतलब किसका theta? किसका cube? x cube तो sin inverse 3x minus 4x cube यही तो हमको प्रूब करना था 3 sin inverse x is equal to sin inverse 3x minus 4x cube आए question number 2 देखते हैं क्या है? 3 cos inverse x is equal to cos inverse 4x cube minus 3x x belongs to 1 by 2 से 1 यानि यह वाला condition जो है यह इसी interval के अंदर जो है यह सही है इसलिए यह interval दिया जाता है x belongs to लोज interval 1 by 2 से 1 तक आए हम उसमें क्या देख रहे थे? sin inverse x को theta मान लिये थे यहाँ cos inverse x को theta मान लिए थे अब यहाँ x है cos inverse x cos inverse है तो उसको उधर भेज दो cos theta हो गया x ब्रावर कितना गया भाई? cos theta अब चुकि एक फर्मूला पढ़े हैं हम लोग cos 3 theta is equal to क्या हता है? 4 cos q theta minus 3 cos theta फिर यहाँ cos का side change होगा यहाँ 3 theta है तो 3 theta रहने दिया हमने cos को अधर भेज यह cos inverse हो गया फोर cos q theta minus 3 cos theta अंदर में अब चलिए 3 theta तो theta के ज़एपे कितना है? cos inverse x cos inverse फिर cos cube theta यहाँ cos theta का q है cos theta का q that means x का q तो हमने x का q रख दिया minus 3 cos theta के जएपे कितना है? x cos inverse 4 x cube minus 3 x 3 cos inverse x बराबर cos inverse 4 x cube minus 3 x यह प्रूब हो गया आई question number 3 है 10 inverse 2 upon 11 plus 10 inverse 7 upon 24 is equal to 10 inverse 1 upon 2 तो चलिए हम लोगोंने एक फ्रोमुला पढ़ा है 10 inverse x plus 10 inverse y यह आपका क्या होता है? जब आपका xy less than 1 हो xy अगर 1 से छोटा हो तो 10 inverse x plus 10 inverse y का फ्रोमुला होता है 10 inverse x plus y upon 1 minus xy यह आपका यहाँ एक चीज़ धियान में रखना पढ़ता है कि यहाँ आपका x भी 0 से बरा है y भी 0 से बरा है और xy अगर 1 से छोटा हो तब यह फ्रोमुला हम लोग यूज करेंगे 10 inverse x plus y बटे 1 minus xy अगर xy बराबर 1 हो xy अगर बराबर 1 हो जाता है तो फिर इसका वहली हो जाता है πाई अलसे चलिए पाई बाई बाई 2 लेकिन अगर xy ग्रेटर देन 1 हो तो इसका हो जाता है पाई प्लस 10 inverse x प्लस y बटे 1 minus xy तो सबके लिए अलग अलग फर्मूला होता है लेकिन अभी हमको देखना है कि 2 upon 11 इंटू 7 इंटू 24 करेंगे तो यह आपका 1 से छोटा आता है इसलिए हम यह वाला फ्रमूला लगाएंगे 10 inverse x plus y बटे 1 minus xy तो x के जगापे है 2 upon 11 y के जगापे है 7 upon 24 x plus y 2 upon 11 plus 7 upon 24 बटे 1 minus xy 2 बटे 11 इंटू 7 upon 24 तो नीचे आपका अलसिय मागे 11 इंटू 24 उपर 48 प्लस 77 यहाँ भी अलसिय मागे 11 इंटू 24 फिर यहाँ 11 इंटू 24 होता है 264 माइनस 14 हो गया अब यह तो केंसिल हो जाएगा 48 प्लस 77 कितना 125 अब फिर 264 में 14 चला गया 250 हो गया 125 से 250 केंसिल हो जाएगा दो बार में तो 10 inverse 1 by 2 बच गया यह आपका RHS प्रूब हो गया आई कोशन नंबर 4 है 210 inverse half plus 10 inverse 1 by 7 is equal to 10 inverse 30 1 by 17 हम लोग एक फर्मूला पढ़े गया है 210 inverse 210 inverse x का फर्मूला यह चाहता है 10 inverse 2x बटे 1 minus x square यही फर्मूला हम योज़ करेंगे भी 210 inverse 1 by 2 plus 10 inverse 1 by 7 तो 10 inverse 2x x के जगा पर 1 by 2 तो 2 into 1 by 2 बटे 1 minus 1 by 2 इसको जस्का तरस उतार दिये है 2 into 1 by 2 22 आपका क्या हो जाएगा cancel हो जाएगा यहां पसकिया उपर पर 1 नीचे 1 minus 1 by 2 का इसकार कितना 1 by 4 plus 10 inverse 1 by 7 होगी अब 1 में 1 by 4 minus करेंगे तो 3 by फोड़ा जाएगा इसी को पलट देंगे तो 4 by 3 आगया 10 inverse 4 by 3 plus 10 inverse 1 by 7 अब 10 inverse x plus 10 inverse y है तो 10 inverse x plus y 4 by 3 plus 1 by 7 बटे 1 minus क्या होगी 4 by 3 into 1 by 7 चलो भाई तो अजसियम आगया आपका 3 into 7 उपर होगया 28 अब प्लस क्या होगया 3 नीचे 3 और 7 को मल्टिपिलाएके 21 आगया यहा 21 minus 4 चलो तो 10 inverse 28 plus 3 कितना 31 21 में 4 minus होगया तो 17 आगया यह आपका अर्चस के बराबर आगया अगया अब क्वेशन नमबर 5 है राइट इन सिंप्लेस्ट फॉर्म 10 inverse root अंडर 1 plus x square minus 1 अपाउन एक्स है इसको सिंप्लेस्ट फॉर्म में लेखा है तो एक काम करते है x के जगर पे 10 theta हम पूट कर देता है तो theta बराबर क्या आजागा 10 inverse x तो x के जगर पे हमने क्या पूट किया है 10 theta 10 inverse root अंडर 1 plus x के जगर पे 10 theta 10 square theta होगया minus 1 बटे कितना है 10 theta 1 plus 10 square theta क्या होता है 6 square theta minus 1 नीचे कितना आगया 10 theta 10 inverse 6 square theta का square root 6 theta minus 1 बटे क्या होगया 10 theta 6 theta को क्या लिखेंगे 1 बटे cos theta minus 1 बटे क्या है 10 theta फिर 10 inverse LC हमाँ आगा इसका cos theta 1 minus क्या होगया cos theta होगया 10 theta को क्या लिख सकते है sin theta बटे cos theta आपका cos theta और cos theta क्या हो गया, cancel हो गया, 10 inverse, उपर हो गया 1 minus cos theta, नीचे हो गया sin theta, 10 inverse, 1 minus cos theta, तो क्या हो जाए, 2 sin square theta by 2, नीचे sin theta है, 2 sin theta by 2 into cos theta by 2, 2, 2 आपका cancel हो गया, फिर sin theta by 2 से, 1 sin theta by 2 cancel हो जाए, उपर बज़े है sin theta by 2, नीचे बज़े गया cos theta by 2, तो sin बटे कॉस कितना होता है? 10 होता है, तो हमने लिखा 10 inverse 10 of theta by 2, तो अगर 10 inverse 10 of x का हम लोगों ने property प्रोपर्टी प्रहा हुआ है, इंवर्स इरोमेट्री में, यह 10 inverse 10 of x is equal to कितना हो जाता है? x हो जाता है, आपका यहाँ theta by 2 x के जिगर पे theta by 2 हो जाएगा, अब हाफ theta के जि प्लेस्ट पारम हो गया